हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम महत्वपूर्ण दिवस और उनसे संबंधित थीम के बारे में जानेंगे। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, यहाँ से प्रश्न अवश्य पूछे जाते हैं। तो चलिए हम देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप लोग ज़्यादा नहीं, दो से चार मिनट का ये वीडियो होगा और काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, इसलिए आप वीडियो को पूरा देखें और अंत तक देखें। चलिए स्टार्ट करते हैं। भारतीय चुनाव आयोग, चलिए थोड़ा इसका जान लेते हैं डिटेल्स। भारतीय चुनाव आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो 25 जनवरी 1950 को। आप लोग में से बहुत से साथी लोग जानते भी होंगे, और इसीलिए 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में मनाते हैं। अच्छा, मतदाता दिवस की शुरुआत कब से हुई थी? तो 2011 से इसकी शुरुआत हुई थी। संविधान के किस अनुच्छेद में इसका वर्णन है चुनाव आयोग का? तो ये अनुच्छेद 324 में इसका वर्णन है। चलिए, वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो ये राजीव कुमार जी हैं। और ये कितने नंबर के हैं? तो ये पच्चीसवें नंबर के हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ जानेंगे। राष्ट्रीय मतदाता दिवस 2023 का थीम क्या है? तो थीम क्या है? Nothing like voting, I vote for sure. ये इसका थीम है। क्या है थीम? फिर से एक बार दोहराते हैं, nothing like voting, I vote for sure. एक दो बार बोलिएगा, याद हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? तो 9 जनवरी को मनाया जाता है। क्यों मनाते हैं? क्योंकि इसी दिन महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से भारत वापस आए थे, उसी के याद में ये 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस कहाँ मनाया जा रहा है, मतलब किस शहर में आयोजन किया जा रहा है भारत के? तो ये इंदौर में आयोजन किया जा रहा है। और मुख्य अतिथि के रूप में कौन है? तो गोवा के राष्ट्रपति मोहम्मद इरफान अली मुख्य अतिथि के रूप में आए चीफ गेस्ट में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये याद कर लीजिएगा। चलिए आगे है, बिहार के किस व्यक्ति को प्रवासी भारतीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? किस व्यक्ति को प्रवासी भारतीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? अशोक तिवारी को, और ये बिहारी हैं। ठीक है, चलिए बिहार के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है ये क्वेश्चन। अगला है, विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाते हैं? इकतीस मई को मनाते हैं। तंबाकू निषेध दिवस 2023 का थीम क्या है? तो खाना उगाएं तंबाकू नहीं। ठीक है, ये तंबाकू निषेध का थीम है। कैंसर दिवस का थीम क्या है 2023 में? Close the care gap. Cancer दिवस का थीम क्या है? Close the care gap. आप लोग कमेंट करके बताइए कि हमें कैंसर दिवस कब मनाया जाता है। ठीक है, चलिए तो फिर आगे बढ़ते हैं। आगे अगला क्वेश्चन है, विश्व दुग्ध दिवस। विश्व दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? तो एक जून को मनाया जाता है। ठीक है, वर्ल्ड मिल्क डे 2023 का क्या है थीम इसका? तो डेयरी का आनंद ले। ठीक है, थोड़ा और जान लेते हैं। दूध, दूध के सबसे बड़े उत्पादक देश भारत है, मतलब भारत में सबसे ज़्यादा दूध होता है। ऑपरेशन फ्लड का संबंध किससे है? तो दूध से है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है पराक्रम दिवस कब मनाया जाता है? तेईस जनवरी को मनाया जाता है पराक्रम दिवस। ठीक है, और क्यों मनाते हैं? क्योंकि इसी दिन सुभाष चंद्र बोस की जयंती होती है, उसके जन्म दिवस के अवसर पर पराक्रम दिवस मनाया जाता है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। सुशासन दिवस कब मनाते हैं? 25 दिसंबर को, अटल बिहारी वाजपेयी के जन्मदिन के अवसर पर, ठीक है, सुशासन दिवस मनाते हैं। नरेंद्र मोदी के जन्मदिन के अवसर पर कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो ये समाज सेवा दिवस, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस, नेशनल टेक्नोलॉजी डे कब मनाता है? 11 मई को मनाया जाता है। क्यों मनाते हैं? क्योंकि इसी दिन 11 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को पहली बार भारत सफल परमाणु परीक्षण किया था, ठीक है, इसलिए 11 मई को नेशनल टेक्नोलॉजी डे मनाते हैं। 2023 का थीम क्या है? वैश्विक भलाई के लिए वैश्विक विज्ञान, ये 2023 का थीम है, ठीक है। आगे है विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल को मनाया जाता है। 2023 में पृथ्वी दिवस की क्या है theme? Invest in our planet, ठीक है, ये पृथ्वी दिवस की थीम है। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाते हैं? 5 जून को मनाते हैं। 2023 में इसका थीम क्या है? सॉल्यूशन टू प्लास्टिक पोल्यूशन, ठीक है, ये थीम है, याद कर लीजिएगा। अगला है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? 8 मार्च को मनाते हैं। 2023 में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की क्या थीम है? Digit all innovation and technology for gender equality, ये महिला दिवस की थीम है, ठीक है, digit all innovation and technology for gender equality, ठीक है। अब आते हैं थोड़ा ये बिहार से क्वेश्चन है। बिहार स्थापना दिवस 2023, ये कितना स्थापना दिवस होगा? 2023 में 111वां स्थापना दिवस है। ये बिहार के एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, यहाँ से प्रश्न जरूर पूछे जाएंगे। चलिए देखते हैं बिहार दिवस कब मनाया जाता है? 22 मार्च को। इसकी शुरुआत कब से हुई थी मनाने की? थी 2010 से इसकी शुरुआत हुई थी। 2023 में बिहार दिवस का क्या थीम है? तो 2023 में है युवा शक्ति बिहार की प्रगति, ये बिहार दिवस का थीम था, थीम है। 2022 में क्या थीम था? तो जल जीवन हरियाली, ये 2022 का थीम था जल जीवन हरियाली। तो करंट भी याद रखिएगा और 2022 का भी याद कर लीजिए, क्योंकि कभी कभी बैक डेट वाला भी पूछ लिया जाता है एग्जाम में। आगे है बिहार का गठन, थोड़ा इतिहास के बारे में जान लेते हैं। बिहार का इतिहास, बिहार का गठन कब हुआ था? 22 मार्च 1912 को बंगाल से अलग होकर बिहार का गठन हुआ था। बिहार उड़ीसा से अलग हुआ कब? 1 अप्रैल 1936 को। और बिहार से झारखंड कब अलग हुआ? तो 15 नवंबर 2000 ईस्वी को बिहार से झारखंड अलग हुआ। तो आशा करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑन कर लें, ताकि हम जब भी वीडियो अपलोड करें आप लोग को नोटिफिकेशन मिल जाए। और हम इसी तरह shortvideo अपलोड करेंगे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, उसी क्वेश्चन को यहाँ इंक्लूड करेंगे और शॉर्ट वीडियो के माध्यम से जो परीक्षा में पूछे जाते हैं उसी क्वेश्चन को हम यहाँ करवाएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।